हेलो नाइन्थ क्लास के बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। तो उम्मीद कर रहे हैं कि आपने एक बेसिक टॉपिक मैंने ट्रायंगल के ऊपर डाला था, आपने उस वीडियो को देख लिया होगा। छोटा सा वीडियो था बेसिक। जो बच्चे आज से ये वीडियो देख रहे हैं वो पहले वाला बेसिक ट्रायंगल का जो आइडिया मैंने दिया था उस वीडियो का भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो आज शुरू करने जा रहे हैं हम लोग मेन जो टॉपिक था जिसके लिए आप लोगों को मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि वो सबसे इम्पॉर्टेंट है class 9th के बच्चों को जानना भी, और इसको पहले आपने जूनियर में पढ़ा होगा लेकिन इतना डिटेल में नहीं जाना होगा। तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं नाइन्थ क्लास का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, ट्रायंगल का जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के हुए स्टार्ट करते हैं। तो आ, आज जो हम लोग को जानना है ट्रायंगल के वो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स है ना, यानी इसको आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो बच्चों यहाँ से स्टार्ट करते हैं, that is the terms of triangle, terms of triangle. यहाँ से एकदम लास्ट तक जरूर देखिएगा बच्चों, यह आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो होने वाला है, तो लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो ये टर्म्स ऑफ ट्रायंगल है। तो बच्चों आखिर सबसे पहला एक टर्म आता है जिसका नाम है median. ये सब जो आज आप जानेंगे ना, ये आपको अब लाइफ टाइम काम आने वाला है, तो इसको एकदम अच्छे से ध्यान से समझना है, क्योंकि सीनियर क्लास तक ये अब आपका पीछे नहीं पीछा नहीं छोड़ेगा, कहीं ना कहीं किसी भी चैप्टर ज्योमेट्री में ये सब नाम आ जाएगा। तो ये है आपका सबसे पहला जिसका नाम है बच्चों median. अब ये median क्या होता है, तो याद रखना है median का मतलब होता है, नाम में ही देखिए एम ई डी आ रहा है, मीड मतलब मिडिल पॉइंट से मिलता जुलता ये नाम आ रहा है median. तो इसका मतलब ये हुआ कि median को हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं, जैसे फिगर से पहले समझ लें। जैसे मान लिया जाए कि ये एक ट्रायंगल है, है ना, ये एक ट्रायंगल है, इसका नाम हमने कर दिया पी क्यू आर। मैंने आपको बताया था कि किसी भी ट्रायंगल में तीन कोना होता है, इसमें पी क्यू आर तीन कोना है। अब आपको यह ध्यान देना है कि किसी ना किसी कोना से, यानी किसी ना किसी वर्टेक्स से एक लाइन निकलेगा जो उस वर्टेक्स के सामने वाले साइड को आधा आधा में बांटेगा, यानी हाफ हाफ में बांटेगा, इसीलिए उस लाइन को median कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये वर्टेक्स है P, अब यहां से एक लाइन निकला, एक लाइन निकला और सामने वाले साइड को यानी क्यू आर को दो पार्ट में बांट दिया, ये हो गया क्यू एम और ये हो गया एम आर, ये दो बराबर भागों में बट गया। इसका मतलब हो गया कि क्यू आर लाइन सेगमेंट का ये एम क्या कहलाएगा, मिड पॉइंट कहलाएगा। यानी ये अगर क्यू आर लाइन सेगमेंट है तो ये एम उसका क्या कहलाएगा, मिड पॉइंट कहलाएगा, क्योंकि क्यू एम और एम आर दोनों बराबर हो गया। और ये जो मिड पॉइंट है उसको आपने किससे जोड़ा है, वर्टेक्स से जोड़ दिया। इसीलिए वर्टेक्स से निकला हुआ वह लाइन जो सामने वाले साइड को अगर दो बराबर भागों में बांटता है तो उस लाइन को हम लोग median कहते हैं। तो this is what the median, इसको हम लोग कहते हैं बच्चों median. एक बात याद रखना है। तो इसका मतलब यह हो गया कि अगर तीन वर्टेक्स हैं तो तीनों वर्टेक्स से निकल, निकल सकता है ये लाइन। यस, एकदम निकल सकता है। जैसे अगर मैंने Q से एक लाइन निकाला, Q से एक लाइन निकाला और यहां मैंने एक पॉइंट ले लिया N, और QN जो है वो सामने वाले साइड यानी PR को आधा आधा में अगर बांट दिया और N जो है वो PN और NR दोनों बराबर हो गया, तो इसका मतलब ये जो QN है वो median कहलाएगा किस पॉइंट का, Q का। उसी तरीके से R से भी एक लाइन गुजरेगा और सामने वाले को, यानी यहां मैंने ले लिया C, और ये जो PC है यानी PC पार्ट, ये जो PC है वो CQ के बराबर हो जाए तो ये C PQ का मिड पॉइंट हो गया। इसीलिए ये जो CR है वो PQ का क्या कहलाएगा, median कहलाएगा। उम्मीद करते हैं तीन बार मैंने आपको median को समझाने की कोशिश किया है, आप सबको समझ में आ गया होगा। जैसे एक बार अगर हम आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करें, जैसे मान लिया जाए कि यहां पे हमारा एक नाम हमने ले लिया टी, यू और भी, एक ट्रायंगल ले लिया और मैंने कहा कि यू भी का मिड पॉइंट है एम, यू भी का मिड पॉइंट है एम। अब यहां से एक लाइन आ गया तो क्या ये लाइन median कहलाएगा? नहीं, ये median नहीं होगा, क्योंकि मैंने आपको दो कंडीशन बताया है median को बताने का। एक तो साइड का मिडिल पॉइंट और सामने वाले वर्टेक्स को जो लाइन जोड़ेगा उसको हम लोग median कहते हैं। तो आइए अब इसको डिफाइन कर लें। A line, a line joining, a line joining, a line joining the, a line joining the, uh, joining the mid point, joining the Mid point of side, mid point of side to the opposite vertex, to the opposite vertex, to the opposite vertex. एक लाइन, ध्यान से देखिए, mid point and opposite vertex, एक ऐसा लाइन जो सामने वाले साइड के मिड पॉइंट को और उस लाइन के सामने वाले वर्टेक्स को जो जोड़ेगा उसको हम लोग median कहेंगे, उसको हम लोग median कहेंगे, जो कि ये जो लाइन है वो median नहीं है। बच्चों समझ में आ गया होगा median. Median का मतलब होता है एक ऐसा लाइन जो ट्रायंगल के किसी वर्टेक्स से निकले और सामने वाले साइड को आधा आधा में बांट दे, यानी वो median से उस लाइन को जोड़ दे, तो वो क्या कहलाएगा, दैट इज median कहलाएगा। उम्मीद करते हैं आपको median समझ में आ गया होगा। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि सर आखिर ये जो median है, एक जो median है, ये सारे के सारे median एक ही पॉइंट से आपने यहां गुजार दिया, इसका मतलब है अगर हमसे कोई पूछेगा तो इसके बारे में हम क्या-क्या बता पाएंगे। पहला बात आप बताइएगा कि किसी भी ट्रायंगल में तीन मीडियंस होते हैं, किसी भी ट्रायंगल में, यानी any triangle has, any triangle has three median. पहला बात तो ये आ गया, यानी किसी भी ट्रायंगल के पास तीन median होना एकदम अनिवार्य है। दूसरी बात याद रखना है कि वो तीनों median किसी एक पॉइंट से जरूर गुजरेगा, यानी all three median, all three median, median must passes, must passes, must passes from a common point, from a common point. एक ही पॉइंट से वो तीनों median जरूर गुजरेगा। जैसे यहां पे कॉमन पॉइंट कौन है, ये वाला पॉइंट जिसका हमने नाम ले लिया ओ, ये कॉमन पॉइंट है इसके तीनों median का। तो all three median must passes from a common point. उस कॉमन पॉइंट को हम लोग किसी नाम से जानते हैं। All three median must passes from a common point, that is called, that is called, that is called centroid. याद रखिएगा, उसी को हम लोग सेंट्रॉइड कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात सब है। इसीलिए मीडियंस को, चूंकि ये एक ही पॉइंट से पास करता है तीनों लाइन, इसीलिए all medians are, all medians of a triangle are, किसी एक ट्रायंगल के तीनों median आर कंकरेंट, कंकरेंट कहलाता है।
ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, प्लीज जुड़े रहिए, लास्ट तक देखते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात आने वाला है। तो एक बात यहाँ पे हमारा क्लियर हो गया, मैं बात कर रहा था median की। Median का मतलब होता है जो सामने वाले वर्टेक्स से निकलेगा और सामने वाले साइड को आधा आधा में बांट देगा, उस मिडिल पॉइंट को वो सामने वाला वर्टेक्स जो जोड़ेगा, जो लाइन, उसको उस साइड का median कहेंगे। क्लियर हो गया बात। अब median के बारे में कुछ बातें सामने आई कि किसी भी ट्रायंगल में कितने median होंगे। नेचुरल बात है, तीन वर्टेक्स है तो नेचुरली तीन मीडियंस होंगे, क्योंकि वर्टेक्स से तो निकलना ही चाहिए, और तीन वर्टेक्स हैं तो तीन median जरूर होगा। उसके बाद क्या सर आपने जो यहां डायग्राम बनाया, तीनों median को एक पॉइंट से गुजारा, ऐसा पॉसिबल है क्या कि जितने भी ट्रायंगल्स होंगे उन सारे ट्रायंगल के तीनों मीडियंस जो है वो कंफर्म है कि एक पॉइंट से जरूर पास करेगा? यस, कंफर्म है, एक पॉइंट से जरूर पास करेगा। और उस कॉमन पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, सेंट्रोइड कहते हैं। यानी all the three median must passes from a common point, this is called centroid. और उसी सेंट्रोइड को आप सेंट्रोइड भी कह सकते हैं और उसको कंकरेंट कहा जाता है, कंकरेंट, कंकरेंट भी कहते हैं। तो ये हो गया हमारा median. अब हम इसके कंस्ट्रक्शन भी बताएंगे बच्चों कि हम लोग median किसको, अ, median कैसे बना सकते हैं। तो ये तो बहुत ही सिंपल है, how to ड्रॉ, एकदम simple, how to draw median, how to draw median, how to draw median, ये बहुत ही सिंपल बात है भाई साहब। ये कैसे होगा, मान लिया जाए कि आपके पास एक ट्रायंगल है, आपके पास एक ट्रायंगल है P Q R, P Q R एक ट्रायंगल हो गया। आपके पास तीन साइड्स होंगे, सब साइड्स के मेजरमेंट जरूर होगा, यानी क्यू आर का मेजरमेंट कर लीजिए, नहीं दिया है तो क्यू आर को मेजर कर लीजिए स्केल से, और उसका जो मिडिल पॉइंट होगा, यानी बराबर बराबर मिडिल पॉइंट पर आप एक अपना पॉइंट दे देंगे। अब ये मिडिल पॉइंट आपने दे दिया एन। अब इस वर्टेक्स को, चूंकि इस लाइन का जो मिडिल पॉइंट है उसके सामने वाला वर्टेक्स कौन है, पी। अब आपने इस पी से जब इस मिडिल पॉइंट को जोड़ दिया तो ये जो लाइन होगा, ये जो लाइन होगा वही है आपका that is the, that is the median. किसका, यानी क्यू आर का। तो how to draw the median, I think it is the most, uh, easy topic कि median कैसे बनाएंगे सर। तो बहुत इजी है, किसी भी ट्रायंगल के तीन साइड्स दिए हुए हैं और तीनों साइड्स का जो है आपको मेजरमेंट ले लेना है और उस मेजरमेंट का एक मिडिल पॉइंट ले लेना है, उस मिडिल पॉइंट को सामने वाले वर्टेक्स से जोड़ देना है, that is considered to be the median of that line. अब median के बाद अब यहाँ से थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स आते हैं, इस बात को ध्यान देना है कि कॉमन पॉइंट की वजह से वो कंकरेंट लाइंस हो जाएगा, उसके बाद जो है वो आपका सेंट्रॉइड हो जाएगा। ये एकदम सिंपल सी बात है, इसको जरूर याद रखिएगा बिकॉज आपसे ये सवाल एक नंबर क्वेश्चन में पूछा भी जा सकता है कि आखिर उस पॉइंट को हम लोग किस नाम से जानते हैं, है ना। What is the name of that common point for the three medians of a triangle, है ना, from where they, from where these three medians passes, मतलब उस कॉमन पॉइंट को हम किस नाम से जानते हैं, है ना, जिस पॉइंट से सारे मीडियंस, है ना, गुजरते हैं, उस पॉइंट्स को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, सेंट्रॉइड। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इससे बहुत मिलता जुलता टॉपिक हम लोग को आगे भी आने वाला है सेंट्रॉइड से, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है। इसके कुछ प्रॉपर्टीज ऐसे हैं जैसे टू इज टू वन के रेशियो में बांटना, वो सब बहुत आगे चल के आपको काम आता है बच्चों। अब जैसे यहाँ पे how to draw the median मैंने बताया, किसी भी लाइन को मेजर कर लो, उसका मिडिल पॉइंट निकाल लो और मिडिल पॉइंट को सामने वाले वर्टेक्स से जोड़ दो, दैट्स इट, दैट्स इट. अब सवाल ये उठता है कि सर एक टॉपिक आती है जिसका नाम है altitude, इसको थोड़ा सा एकदम ध्यान से समझिएगा। altitude, altitude का मतलब क्या होता है? altitude का मतलब होता है यानी परपेंडिकुलर लाइंस जो हम लोग खींचते हैं 90 डिग्री। altitude बेसिकली हम लोग यूज करते हैं जैसे माउंटेन्स वगैरह का जो चोटी होता है या किसी भी हाइट पर किसी चीज का किसी पॉइंट का हाइट निकालना है तो उसके लिए हम लोग को altitude ड्रॉ करना पड़ता है। तो अब altitude क्या है ये भी आपका एकदम ध्यान से समझिएगा। altitude median के बाद आया altitude. अब ये altitude क्या है बच्चों, तो यहाँ पे एकदम ध्यान से समझिएगा, पहले फिगर पे समझ लीजिए, उसके बाद हम इसका डेफिनेशन बताएंगे। जैसे मान लीजिए हमने एक ट्रायंगल ले लिया S U V, S U V एक ट्रायंगल हमने ले लिया, एस यू भी एक ट्रायंगल हमने ले लिया। अब इसका altitude क्या होगा, तो सामने वाले वर्टेक्स से, सामने वाले वर्टेक्स से किसी भी कोना से, एस से खींचो चाहे यू से खींचो चाहे भी से खींचो, किसी भी कोना से एक ऐसा लाइन खींचते हुए आना है जो सामने वाले साइड पर 90 डिग्री का एंगल बनाए। जैसे यहां एस से हम एक लाइन लेके आ रहे हैं और यहां सामने वाले एस के सामने यानी इस वर्टेक्स के सामने कौन सा साइड है, दैट इज यू भी। तो किसी भी वर्टेक्स के सामने वाले साइड पर जब आप 90 डिग्री का लाइन खींचेंगे तो ये जो एंगल बनाया आपने 90 डिग्री और ये जो एस टी है ये क्या कहलाएगा, altitude कहलाएगा। बहुत ही सिंपल बात है, एक बार और समझेंगे। मान लिया जाए कि आपका एक वर्टेक्स है भी, आपका एक वर्टेक्स है भी, और इस भी वर्टेक्स के सामने कौन सा साइड है, एस यू। भी वर्टेक्स के सामने कौन सा साइड है, एस यू। अब इस भी से आप एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं 90 डिग्री, माने भी से आप एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं 90 डिग्री। जैसे मान लीजिए यू एन है ना, मान लीजिए इस भी के सामने साइड कौन सा हो गया, एस यू, और भी से आप एक लाइन ड्रॉ कर रहे हैं जो सामने वाले साइड पर 90 डिग्री का बना रहा है, तो इसको हम लोग फिर क्या बोलेंगे, altitude. किसका, भी से गिराया हुआ altitude. अब एक और है आपका यू, यू से भी अगर आप एक लाइन खींचते हैं और सामने वाले साइड पर, है ना, सामने वाले साइड पर अगर 90 डिग्री बनाता है तो ये भी क्या हो जाएगा, altitude. उम्मीद करते हैं आप सब लोगों को बात समझ में आ गई होगी कि किसी भी ट्रायंगल में तीन वर्टेक्स है और उस तीनों वर्टेक्स में से किसी भी वर्टेक्स से एक ऐसा लाइन ड्रॉ करना है जो सामने वाले साइड पर 90 डिग्री बना दे, तो उससे हम लोग क्या बोलेंगे बच्चों, that is the altitude of that from that vertex. लेकिन इसके भी दो कंडीशंस हो गए, एक तो वो वर्टेक्स से निकलना चाहिए और सामने वाले साइड पर 90 डिग्री बनाना चाहिए, तभी वो क्या कहलाएगा, altitude कहलाएगा। अब इसको हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब इसका डिफाइन कर सकते हैं। A line, a line originate, a line originate from, from vertex, from vertex, a line originate from vertex, vertex making, है ना, making 90 degree on the opposite side, opposite side, opposite sides are, are called altitude, are called altitude. तो अब यहां पे सवाल ये उठता है कि सर इसके भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे क्या? यस, जैसे इसके सारे थे। क्या सर आपने यहां पर सभी altitude को एक ही पॉइंट से गुजारा है? यस, एकदम कंफर्म है। जितने भी अल्टीट्यूड्स होंगे, सबसे पहले तो किसी भी ट्रायंगल में कितने altitude आप ड्रॉ कर सकते हैं, तो वर्टेक्स तीन है, तो इसका मतलब हो गया, है ना, यानी any triangle, any triangle has, any triangle has three altitude, यानी किसी भी ट्रायंगल के पास तीन altitude कंफर्म है। उसके बाद एक और बात सामने आ गई, ये सारे के सारे altitude किसी ना किसी कॉमन पॉइंट से जरूर गुजरेगा। देखिए ये कॉमन पॉइंट है, यानी common point for, common point for, common point for all the altitude, all the altitude, all the alti, common point for all the altitude of a triangle, of a triangle is called, इसी को कहते हैं बच्चों, आ गया, दैट इज कॉल्ड ऑर्थोसेंटर। ये सब याद रखना है। The meeting point of all the altitudes of a triangle, meeting point of all the three altitude of a triangle are called orthocentre. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आप तीन altitude है और तीनों altitude, एक बात और याद रखना है, चूंकि ये तीनों altitude एक ही पॉइंट से पास करता है, इसीलिए इसके सारे जो तीनों altitude एक ही पॉइंट से पास करता है, तो altitudes are also, altitudes are also concurrent, altitudes are also Are also concurrent, altitudes are also concurrent. तो ये हो गया altitude, तो एक हो गया median, एक हो गया आपका altitude. अब इसमें आपके लिए थोड़ी सी बातें और बतानी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बेसिक बात है, लेकिन हम जानते हैं बहुत सारे बच्चे इसको नहीं जान पाते हैं, याद कर लेते हैं या फिर आ, नहीं होता है कि थोड़ा समझ भी गए और चीज़ों को नहीं पूछ पाते हैं वो बच्चे, तो निश्चित वो छूट जाता है। अब सवाल ये उठता है कि टीचर भी ये सोचते हैं कि बच्चे हैं, बच्चे तो समझ रहे होंगे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं किसी किताब में दिया हुआ था जूनियर क्लासेस में। अब वो बच्चे हैं तो मान लीजिए कभी भूल गए, है ना, बहुत अच्छे बच्चे हैं तो वो तो हमेशा याद, एक बार याद कर लिए तो याद रहता है, लेकिन कुछ एवरेज बच्चे हैं जो कमज़ोर बच्चे हैं, उनके कान में कभी कोई बात गया वो उनके दिमाग से उतर जाता है वो। तो आज हम लोग ये जानना है, जैसे median में हमने आपको बताया कि आखिर median कैसे ड्रॉ करेंगे, तो ये बात आपको जान लेना चाहिए, how to draw altitude, this is the most important part, how to draw altitude. बच्चों एकदम ध्यान से समझिएगा, altitude आप कैसे ड्रॉ करेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। आप याद कर सकते हैं altitude क्या होता है, एक ऐसा लाइन जो वर्टेक्स से निकल रहा है, सामने वाले साइड पर 90 डिग्री बना रहा है, तो आप फटाक से बोल देंगे कि सर ये altitude है। अब आप ये भी याद कर सकते हैं कि सर कितने होते हैं altitude किसी ट्राइंगल के, तो सर तीन अल्टीट्यूड्स होते हैं। आप ये भी याद कर सकते हैं कि सर altitude जो होते हैं वो क्या कंकरेंट होते हैं, तो आप बोल सकते हैं कि यस सर कंकरेंट होते हैं। क्यों कंकरेंट होते हैं, तो आप ये भी बता सकते हैं कि इसलिए क्योंकि सर सारे के सारे तीनों altitude एक ही कॉमन पॉइंट से पास होते हैं, इसीलिए वो सारे के सारे कंकरेंट्स हैं। उस कॉमन पॉइंट को जहां से वो सभी पास करते हैं, उस कॉमन पॉइंट को क्या करते हैं, तो अर्थों से। सब चीज आप याद कर सकते हैं, सब चीज आप रट सकते हैं, लेकिन अगर अचानक से किसी ने अगर आपसे पूछ दिया कि सर आखिर आप altitude कैसे ड्रॉ करेंगे, स्टूडेंट से अगर किसी टीचर ने पूछ दिया, किसी भैया ने पूछ दिया, अंकल ने पूछ दिया कि आप altitude ड्रॉ कैसे करोगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि कैसे ड्रॉ करोगे। तो आइए आज हम लोग आपको बताते हैं कि आखिर altitude कैसे ड्रॉ करना है। तो बच्चों एक बात बताइए, सबसे पहले हम आपसे एक सवाल करते हैं, यहां ध्यान दीजिएगा, 90 डिग्री बनाना, बहुत सारे बच्चे को अरे 90 डिग्री बनाते हैं तो ऐसे ऐसे चुटकी बनाने, 90 डिग्री तो बनाना है, 90 डिग्री बनाना है, बहुत ईजी है। नहीं बच्चों यहां देखिए एक मामला फंस रहा है, जैसे ये एक लाइन है एल, ठीक, और एक लाइन यहां भी मैंने दे दिया एल, ठीक है, ये दो लाइन हमने खींचा है, इसको ध्यान से देखिए, ये है एल और एक लाइन यहां भी मैंने ले लिया एल। अगर मैंने एक पॉइंट यहां दे दिया पी, एक पॉइंट मैंने दे दिया यहां पी और एक पॉइंट मैंने यहां दे दिया पी, ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, है ना, आप लोग भी देखिएगा। तो एक लाइन हो गया एल और एक लाइन यहां हो गया एल, मैंने दो लाइन लिया है एल। अब एक पॉइंट मैंने लिया पी, एल पर और एक पॉइंट P मैंने L के बाहर लिया। तो अगर मेरे को कोई कहेगा कि सर यहां इस P पर हमको 90 डिग्री बनाना है, तो it is very easy, it is very easy. कैसे? तो यहां पर आपको क्या करना होता है कि इस यहां से एक कंपास लेते हैं और उस कंपास से, यानी इसका कंपास से आप ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, आर्क ड्रॉ करते हैं, सॉरी, है ना, आप एक कंपास का निडल यहां रखते हैं और ऐसे इसको फैला करके एक आर्क ड्रॉ कर लेते हैं। उसके बाद यहां से यहां क्रॉस कर दिया, यहां से यहां क्रॉस कर दिया, यहां से आपने लाइन ड्रॉ कर दिया, 90 डिग्री बन गया। तो ये आपके दिमाग में चल रहा था, बहुत सारे बच्चों के यही बात आपके दिमाग में चल रहा था कि सर ये तो बहुत इजी है altitude ड्रॉ करना, 90 डिग्री तो बनाना है। तो सर यहां पर एक पॉइंट लेंगे, वहां से एक कंपास से एक आर्क खींचेंगे, उस आर्क पे दो लाइन काटेंगे, उस दोनों लाइन से एक क्रॉस करेंगे, 90 डिग्री बन गया। लेकिन this is not altitude, this is a perpendicular line. But अब सवाल ये उठता है कि सर ये पॉइंट बाहर है, यानी इस लाइन के बाहर ये पॉइंट है, अब इस पॉइंट से इस लाइन पर 90 डिग्री कैसे हो? अब यहां पर यह बात बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, प्लीज एकदम कॉन्सेंट्रेट से आराम से ध्यान से समझिएगा कि पॉइंट हमारा बाहर है और लाइन हमारा यहां पे है। अब इस पॉइंट से इस लाइन पर 90 डिग्री कैसे ड्रॉ हो, तो बहुत इजी है, एकदम ध्यान से समझिए। मैंने क्या किया, एक आराम से एक आर्क ले लिया, ध्यान से समझिएगा, मैंने यहां पर एक आर्क ले लिया, यहां पे एक आर्क ले लिया, इस पॉइंट से इस लाइन पर 90 डिग्री बनाना है। तो हमने क्या किया, यहां पे परकाल, यहां पे जो कंपास होता है, कंपास का निडल यहां रखेंगे इस पॉइंट पे और इसको फैलाएंगे, ऐसे फैलाएंगे, कंपास को फैलाएंगे और कोशिश करेंगे कि यहां पर मेरा एक लाइन ऐसे कटना चाहिए। जैसे मैंने कंपास फैलाया तो यहां पे एक लाइन कटना चाहिए। फिर से एक बार ध्यान दीजिए, कंपास उठाया, निडल को पॉइंट पी पे रखा और उसके बाद इसको क्रॉस करेंगे, काटेंगे तो एक जगह पे ये कटेगा। अब इसको आप घुमाते जाएंगे तो हो सकता है कि ये लाइन के बाहर जा रहा हो, बाहर जा रहा हो, तो आप घबराइएगा नहीं, इसको थोड़ा और छोटा करिएगा, छोटा करिएगा तो हो सकता है कि यहां भी कटे और घूमने के बाद भी यहां कहीं कट जाए, कोना पे कट जाए, कहीं भी कट जाए। इसका मतलब एक बात समझ में आ गई होगी कि कंपास आपको इतना बड़ा फैलाना है जिसको घुमाने पर यही सेम लाइन दो अलग अलग पॉइंट पे कट जाना चाहिए। अगर ये नहीं कि आपने इस लाइन को नहीं कट रहा है तो लाइन बढ़ा ले क्या सर, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आपको इस पॉइंट से ऐसा आर्क लेना है, इस पॉइंट से, जिस पॉइंट से इस पर 90 डिग्री बनाना है उस पॉइंट से ऐसा आर्क लेना है, ऐसा आर्क लेना है, इसको ऐसे फैलाना है और इसको घुमाएंगे तो यही दिया हुआ लाइन बढ़ाना नहीं है, छोटा नहीं करना है, इतना बड़ा आर्क लेना है कि दिए हुए लाइन को दो अलग अलग पॉइंट पे कटना चाहिए। तो देखिए मैंने यहां दोनों पॉइंट कट लिया, अब इसको ऐसे उठा लेना है, एक पॉइंट पर यहां रख के ऐसे घुमा देना है जहां पे आपका दो पॉइंट कटा है, और यहां पर रख के ऐसे घुमा देना है। इस लाइन को अगर आप इससे जोड़ देंगे है ना, तो ये अपने आप यहां 90 डिग्री हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। एक बार और समझ लेते हैं कि ये है आपका लाइन, ये है हमारा लाइन एम, और यहाँ पे एक पॉइंट हमने ले लिया ए, और इस ए से हमें इस एम पर 90 डिग्री बनाना है। कैसे बनाएंगे चलिए एक बार फिर से बताते हैं, आपने मन में दोहराइए। एक बार क्या करना है, इसको ऐसे लिए परकार लिए कंपास, और इसको निडिल को, यानी एक तरफ जो निडिल होता है नुकीला, उसको ए पर रख दिए, और उसके बाद इसको फैलाना है, ऐसे फैलाना है, और यहाँ पे एक जगह काटा और इसको घुमा देना है, और ऐसे यहाँ दो जगह पे काट दिया। उसको उठा लीजिए, उठा लेने के बाद यहाँ से ऐसे करके एक जगह ऐसे, फिर यहां से लेकर एक जगह ऐसे, और इस पॉइंट को इससे जब आप जोड़ेंगे अपने आप यहाँ 90 डिग्री बन जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप सब लोगों को altitude और median बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ प्लीज़ सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है, पूरे वीडियो को जरूर देखा कीजिए, बहुत मेहनत से आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाते हैं हम लोग, तो आप सब लोग इसको जो है सो, अ, अ, शेयर भी कीजिए। और अगले वीडियो में हम आपको लेकर के आ रहे हैं that is दो और, अ, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, चूंकि बहुत अगर मैंने बनाया तो हो सकता है कि आप सब में से बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, थोड़ा सा देखते हैं उसके बाद से वो छोड़ देते हैं, तो उस समय क्या होता है कि जो अच्छी चीज़ जो मैं बताना चाह रहा था वही छूट जाता है आपसे। तो बच्चों ऐसा नहीं करते हुए छोटा-छोटा वीडियो बना रहे हैं ताकि आप सब लोग उस वीडियो को बहुत ईजिली देख सकें और आराम से वो जो मुझे बताना है, आप सब लोगों का जो दिक्कत है वो आप तक जरूर पहुंच पाए। तो मैंने अभी सिर्फ दो चीज़ें बताया, altitude और median. कैसे altitude ड्रॉ करना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दो बार इसको देख करके समझिएगा, कॉपी पे जरूर ड्रॉ कर लीजिएगा। Median कैसे, अब जो आने वाला है वो तो सबसे, आ, बेहतरीन है, है ना, वो है आपका इन सेंटर, इन सर्कल, है ना, सरकम सेंटर, सरकम सर्कल, ये सब आपके लिए बहुत जरूरी है क्योंकि मैक्सिमम 90% बच्चे इसको डिफिनीशन के रूप में याद कर लेते हैं, वो नहीं समझ पाते हैं कि इन सेंटर हमें क्या देना चाहता है, इन सेंटर हम कैसे प्राप्त करेंगे, सरकम सेंटर कैसे प्राप्त करेंगे, सरकम सेंटर को क्या क्यों ड्रॉ करते हैं, सरकम सर्कल क्या है, ये सारी बातों को लेकर अगले वीडियो में हम लोग फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए अलविदा, थैंक यू फॉर ऑल।